एवरीवन, कैसे आप सब? आशा करता हूँ आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। और आप भी चाहते हैं ना कि 2024 में हर हाल में यार बैंकिंग एग्जाम क्रैक करना ही करना है। तो यहाँ पे अभी मैं कुछ कुछ आपको पॉइंट बताने वाला हूँ। अगर ये पॉइंट पे अगर आप अमल करते हैं ना, अगर इसको फॉलो करते हैं ना, तो आपको banker बनने से कोई नहीं रोक सकता है, है ना। तो चलिए शुरुआत करते हैं। और हाँ, चैनल पर पहली बार तो सपोर्ट जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके। सबसे पहला बात है ना कि आपको जो एग्ज़ाम का आप तैयारी कर रहे हो ना, ठीक है ना, उस एग्ज़ाम का पैटर्न आपको बहुत बारीकी से देखना पड़ेगा। एग्ज़ाम में क्या पूछा जाता है, किस सब्जेक्ट से क्या-क्या क्वेश्चन आता है, मतलब एग्ज़ाम पैटर्न को आपको फॉलो करना पड़ेगा। It means point number one, follow exam pattern, right. चलो ठीक है, जब एग्ज़ाम पैटर्न आपको पता चल गया है, उसके बाद आते हैं पॉइंट नंबर टू के बारे में। ये कहा जा रहा है कि भाई अपना स्टडी प्लान को तैयार कर लो एकदम, मतलब create your own study plan, है ना। अगर आप अपने स्टडी प्लान तैयार करते हो ना कि किस आ, मतलब आपका मैथ कैसा है, आपका इंग्लिश कैसा है, आपका रीजनिंग कैसा है, कौन आपका सबसे ज़्यादा स्ट्रांग है, कौन सबसे ज़्यादा वीक है, ये आपको अपना प्लान तैयार करना पड़ेगा। किस सब्जेक्ट पे कितना ज़्यादा आपको टाइम देना है, नहीं देना है, ये आपको फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। चलो पॉइंट नंबर थ्री, अब आपको पता चल गया है कि हाँ चलो ठीक है, आप अपना टाइम टेबल वगैरह क्रिएट कर लोगे ना, हाँ, स्टडी प्लान वगैरह जब रेडी हो गया, उसके बाद जो है ना स्टडी मटेरियल को गैदर करना शुरू कर दो, इकट्ठा करना शुरू कर दो कि आपको कौन से बुक का से मैथ पढ़ना है, कौन से रीजनिंग पढ़ना है, किस सर से हमको क्या पढ़ना है, नहीं पढ़ना है, कौन सा मॉक हमको देना है, सबसे पहले कौन सा मॉक है, ये है वो, मतलब सब कुछ अपना गैदर करना, इकट्ठा करना शुरू कर दो। अब यहाँ तक आप इकट्ठा कर लिए, उसके बाद मटेरियल आपके पास आ गया है। पॉइंट नंबर फोर है फंडामेंटल को लेकर के, बेसिक्स को लेकर के, ठीक है ना, फोकस ऑन योर बेसिक, है ना, फोकस ऑन योर फंडामेंटल, ठीक है ना। पॉइंट नंबर फोर यही कहा जा रहा है ना कि अपना फंडामेंटल जो है उसको एकदम ठीक ठाक करना शुरू कर दो, एकदम एनी हाउ जो है ना आपको अपना बेसिक्स क्लियर करना पड़ेगा। वो या तो मैथ का हो, या रीजनिंग का हो, या फिर इंग्लिश का हो, या फिर बैंकिंग अवेयरनेस का हो, अपना कॉन्सेप्ट वगैरह क्लियर करना पड़ेगा। अब अभी आप तक आपका ना कॉन्सेप्ट वगैरह क्लियर हो गया, उसके बाद पॉइंट नंबर फाइव कहा जाता है प्रैक्टिस को लेकर के। तो प्रैक्टिस जो है ना आप डेली बेसिस के आधार पे ही आपको करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आप आज किया दस दिन के बाद या फिर पंद्रह दिन के बाद शुरू करोगे तो जो आप किए हो ना सब भूल जाओगे, इसी ध्यान रखना है। तो प्रैक्टिस रेगुलरली जो है ना ये आपको करना पड़ेगा। प्रैक्टिस आप या तो क्विजेज का लगा सकते हो, सेक्शनल मॉक का लगा सकते हो, मॉक का लगा सकते हो, ये सब लगाओगे ना तो आपको पता चलेगा ना कि कोई कौन से क्वेश्चन में मेरा ज़्यादा टाइम लग जा रहा है, क्या है कैसे नहीं है। उसके बाद आता है ना टाइम मैनेजमेंट को लेकर के, जब आपको ये पता चल जाएगा नहीं चलो ठीक है इस टाइप का पजल में हमको ज़्यादा टाइम लगता है ना, तो आप स्पेसिफिक टाइम जो अपना ये कर लो कि नहीं ठीक है एनी हाउ हमको इस टाइम इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में, जैसे क्वांट में कैसलेट वगैरह सॉल्व करते हो, डी आई सॉल्व करते हो, उसमें ज़्यादा टाइम लग जाता है, ठीक है। तो एनी हाउ आप ये कोशिश करो कि उसको टाइम को कैसे आ, कम करना है, है ना, ये आपको देखना पड़ेगा। अपना टाइम मैनेजमेंट थोड़ा सा सीखना पड़ेगा, ट्रिक्स वगैरह सब, ताकि अच्छे से माइंड कैलकुलेशन वगैरह करोगे ताकि टाइम आपका ऑटोमेटिक कम हो जाएगा। जब इतना पता चल गया ना, अब अपने आप को टाइम टू टाइम ना अपने आप को रिव्यू करते रहो, आपका जो भी लूप होल है ना उसको थोड़ा सा एनालाइज करो एकदम, ठीक है ना, कि आपको क्या आता है क्या नहीं आता है। जो भी लूप होल है ना, जैसे किसी अभी मॉक वगैरह आप लगाए नहीं, क्वांट में हमको ये वाला सेक्शन में भी थोड़ा सा टॉपिक में ज़्यादा दिक्कत है, ये हुआ, तो थोड़ा सा अपने आप का जो भी लूप होल है ना, मिस्टेक है ना, उसको रिव्यू करो बार बार और उसको एनालाइज करना शुरू कर दो। इतना के बावजूद जो है ना पॉइंट नंबर एट है ना, अपने आप को अपडेट रखना शुरू कर दो एकदम। सब कुछ हो, अपडेट नहीं हो, मतलब मार्केट में क्या चल रहा है नहीं चल रहा है, बैंकिंग कोई न्यूज़ है, करंट अफेयर्स वगैरह, इस सब के लिए आपको अपने आप को अपडेट रखना पड़ेगा। इतना से तो आपका रिजल्ट आना शुरू हो जाएगा। लेकिन अभी दो पॉइंट और बाकी है, पता है क्या, सब कुछ है, हेल्थ नहीं है तो सब बेकार है एकदम, है ना। ये चीज़ हमेशा ध्यान में रखना ही रखना, इसलिए एकदम स्टे हेल्दी, बी हेल्दी, एकदम इस तरह का खाना पीना कुछ मत खा लो कि हाँ आप बीमार पड़ जाओ, चाहे एग्जाम टाइम में ही फीवर आना शुरू हो जाए, ये है वो है, सब कुछ एकदम। तो थोड़ा सा हेल्थ का भी ख्याल रखना है। पॉइंट नंबर टेन जो है ना भाई, वन से लेके नाइन तक सब एक तरफ और टेन अकेला एक तरफ खड़ा रहेगा। आप लाख कुछ कर लिए, अच्छा से तैयारी कर लिए, स्वस्थ भी हैं, लेकिन अंदर से अगर कॉन्फिडेंट नहीं है ना, कॉन्फिडेंस नहीं ना आपके अंदर ना, तो आपको आप कुछ नहीं हो सकता। ये चीज़ हमेशा ध्यान रखना, बी कॉन्फिडेंस कि हाँ जब इतना किए हैं ना तो मेरा हो करके रहेगा, नहीं तो यही पे आ, आ करके ना बहुत बच्चा पिछड़ जाता है एकदम। I hope पूरा मैटर आप समझ गए होंगे कैसे क्या है नहीं है। वीडियो अच्छा लगा तो जरूर हर एक किसी को शेयर कर दे। चैनल पर पहली बार है तो सपोर्ट करना, चैनल को सब्सक्राइब करके एकदम। टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाला, उसको भी ज्वाइन कर लो ताकि आपको कहीं भी कोई दिक्कत होना तो आप आ, बात कर सको कुछ भी एकदम। पूरा डेली टारगेट भी सिक्स एम पे दिया जा रहा है, कुछ समझ में नहीं आता कैसे क्या करना, तो उस टारगेट को एनी how जो है ना आप पूरा करना शुरू कर दो एकदम। चलो ठीक है, बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखना, स्वस्थ रहना, बी कॉन्फिडेंट कि आपका सिलेक्शन हो के रहेगा।